हे दोस्तों, आजकल हैंड सैनिटाइज़र की डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। तो दोस्तों, आप भी हैंड सेनेटाइजर का बिज़नेस स्टार्ट करके महीने के लाखों रुपए कमा सकते हो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप हैंड सेनेटाइज़र का बिज़नेस कैसे कर सकते हो, कौन-कौन से लाइसेंस लगते हैं और दोस्तों हैंड सेनेटाइज़र के लिए आवश्यक सामग्री कौन-कौन सी लगती है, कैसे हैंड सेनेटाइज़र बनता है, ये सारी डिटेल स्टेप बाय स्टेप जानेंगे दोस्तों। सो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। तो सबसे पहले हैंड सैनिटाइज़र बिज़नेस शुरू करने के लिए आपको एक प्लान तैयार कर लेना होगा, जिसमें आपको कुछ ज़रूरी चीज़ों के बारे में पता लगाना होगा, जैसे इन व्यवसाय में किन-किन चीज़ों की आवश्यकता होती है, हैंड सैनिटाइज़र बिज़नेस की शुरुआत आप किस तरीके से करना चाहते हैं, यानी आप इसे छोटी यूनिट के तौर पे शुरू करना चाहते हैं या बड़े लेवल पे शुरू करना चाहते हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में सबसे पहले आपको विचार विमर्श कर लेना बेहद ज़रूरी है। तो अब हम जान लेते हैं हैंड सैनिटाइज़र कितने प्रकार के होते हैं। हैंड सैनिटाइज़र मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, जिन्हें तैयार करने के लिए अलग-अलग वस्तुओं का इस्तेमाल होता है। पहला स्ट्रॉन्ग हैंड सैनिटाइज़र और दूसरा माइल्ड हैंड सैनिटाइज़र। पहला है स्ट्रॉन्ग हैंड सैनिटाइज़र। यदि आप इस समय स्ट्रॉन्ग हैंड सैनिटाइज़र का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो यह आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, क्योंकि आजकल यह सैनिटाइज़र बाज़ार में बहुत ही ज़्यादा मांगे जाने वाला सैनिटाइज़र बन चुका है, जो कि इस समय बहुत ही अधिक उपयोगी है। इस तरह के सैनिटाइज़र में अल्कोहल की मात्रा अधिक होने की वजह से इस तरह के सैनिटाइज़र को बच्चों की पहुंच से दूर रखा जाता है। अब दूसरा है माइल्ड हैंड सैनिटाइज़र। इस तरह के सैनिटाइज़र मुख्यतः बच्चों के लिए उपयोग में लाए जाते हैं, हालांकि इसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है। आप इस तरह के सैनिटाइज़र को अपने घर पे भी आसानी से बनाकर इसका व्यवसाय शुरू कर सकते हो। अब कौन-कौन से लाइसेंस लगेंगे इसके लिए, तो आपको msme के तहत रजिस्ट्रेशन करना होगा यहाँ पे, और अगर आप बड़े पैमाने पे करना चाहते हो तो आपको GST रजिस्ट्रेशन भी करवाना पड़ सकता है। तो दोस्तों, अब GST रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, मैंने ऑलरेडी पहले से वीडियो बना रखी है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से फ्री में GST रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हो आसानी से, आप वो वीडियो जाके देख सकते हो। और msme के तहत रजिस्ट्रेशन कैसे कर सकते हो ये भी आप आसानी से कर सकते हो। मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है कि मोबाइल फ़ोन से फ्री में msme के तहत रजिस्ट्रेशन कैसे करें। तो दोस्तों, अब हम जान लेते हैं स्ट्रॉन्ग हैंड सैनिटाइज़र के लिए आवश्यक सामग्री कौन-कौन सी लगेगी। जब आप एक स्ट्रॉन्ग हैंड सैनिटाइज़र का व्यवसाय शुरू कर रहे हैं तो इसके लिए आपको आइसोप्रोपिल अल्कोहल या रबिंग अल्कोहल या वोडका और aloe vera gel, vegetable glycerin, essential oil जैसे कि टी ट्री, नीम या लौंग, और फिर डिस्टिल वाटर एवं सैनिटाइज़र भरकर रखने के लिए खाली बोतल आदि की आवश्यकता होगी। ये सभी चीज़ें आपको बाज़ार में सस्ते दामों पे मिल जाएगी अगर आप थोक में लेते हैं। तो अब हम जान लेते हैं माइल्ड हैंड सैनिटाइज़र के लिए आवश्यक सामग्री कौन-कौन सी लगेगी। यदि आप माइल्ड हैंड सैनिटाइज़र बनाने का व्यवसाय शुरू कर रहे हैं तो इसके लिए आपको केवल एलोवेरा जेल एवं बैक्टीरिया मारने वाले एसेंशियल ऑयल की आवश्यकता होती है।
ये दोनों चीज़ें आपको बाज़ार में आसानी से उपलब्ध हो जाएंगी। एलोवेरा जेल तो आप अपने घर पे भी उपलब्ध करा सकते हो। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने जाना कि आप हैंड सेनेटाइजर का बिज़नेस किस तरह से स्टार्ट कर सकते हो, कौन-कौन से लाइसेंस लगेंगे, कौन-कौन से सैनिटाइज़र बनाने के लिए आवश्यक सामग्री लगेगी, सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप जाना। अगर आपकी फिर भी कोई समस्या हो या कोई आपका सुझाव हो तो आप हमें कमेंट जरूर करिए।